अरे वाह, गीता तुम आ गई, मैंने तो तुमको देखा ही नहीं। इतना भी झूठ मत बोलो, मैं कब की यहाँ खड़ी हूँ और मैं तो कब से आपको देख रही थी कि आप आते जाते लोगों को कैसे घूरे जा रही थी। आने दो मम्मी को, आपकी शिकायत लगाती हूँ मम्मी से। दीदी, मैं किसी को आते जाते नहीं देख रही थी, बल्कि मैं आपके भैया का इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि उन्होंने मुझे कहा था कि जब मैं शाम को आऊँ तो तुम तैयार रहना, मुझे शॉपिंग पे जाना है ना, इसीलिए। शॉपिंग? कौन सी शॉपिंग? मैंने तो कोई शॉपिंग का नाम नहीं सुना। दीदी, माँ जी से कुछ मत कहिएगा, क्योंकि अगर आपने उनसे मेरी शिकायत लगा दी तो वो मुझे बाहर नहीं जाने देंगी। वैसे ही वो मुझसे बहुत गुस्सा है। अच्छा, मम्मी आपसे गुस्सा है? फिर तो मेरा काम बन गया। दीदी, आप मेरी छोटी बहन जैसी हैं, अगर आप ही मेरे साथ ऐसा करेंगी तो भला मैं भरोसा किस पर करूँगी? मैंने हमेशा आपको अपनी छोटी बहन माना है और आप मेरे साथ ऐसा सलूक कर रही हैं, मुझे विश्वास नहीं होता। देखो, मुझे फालतू की बातें पसंद नहीं है, ठीक है? चलो चल के मेरे लिए गर्मा गर्म खाना लगा दो, बहुत तेज भूख लगी है। एक घंटे से यहाँ खड़ी हूँ, तुमने तो चाय पानी पूछी नहीं, तो मुझे बेशर्म होकर बोलना पड़ेगा। अब चलो, यहाँ रोती ही रहोगी क्या? ठीक है दीदी, आप हाथ मुंह धोकर आइए, मैं आपके लिए खाना लगाती हूँ। ठीक है, ज़रा जल्दी लगाना, ठीक है? बहुत तेज़ भूख लगी है, फिर मुझे शॉपिंग पे भी तो जाना है।
अरे गीता, तुम कब आई?
भैया, मैं तो बहुत देर की आई हुई हूँ, बस किसी ने मुझसे खाने पीने के लिए नहीं पूछा। बहुत तेज़ भूख लगी थी, दौड़ दौड़ कर किचन की तरफ पहुंची तो देखा घर में कोई नहीं।
सुनो, तुम क्या कर रही थी? मेरी बहन कब से आई है, उसको खाने पीने के लिए पूछा तुमने कि नहीं?
जी, मैं आपका इंतज़ार कर रही थी, मुझे लगा कि आप जल्दी आ जाएंगे, मगर आपसे पहले दीदी वहाँ आ गई और मुझे बोलने लगी कि मुझे भूख लगी है, तभी मैं यहाँ किचन में आ गई। मैंने दीदी को खाना पीना सब खिला दिया है। अच्छा, तो ये क्या झूठ बोल रही है?
वैसे तू कर क्या रही थी खिड़की के पास खड़ी होकर?
माँ जी, मैं कुछ नहीं कर रही थी, मैं तो आपके बेटे का इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि हमें शॉपिंग पे जाना है ना, इसीलिए। मम्मी, मैं बताती हूँ कि भाभी कर क्या रही थी। जब मैं आई तो मैंने देखा कोई नहीं है यहाँ, तो मैं रूम की तरफ़ चली तो मैंने देखा भाभी खिड़की से खड़े होकर न जाने किसको इशारे कर रही थी और मुझे देखकर बहुत बुरा लगा। जब मैंने भाभी को बोला ना कि आप यहाँ क्या कर रही हो, तो बोल रही ही कि मैं भैया का इंतज़ार कर रही थी। अब भला भैया आएँगे तो दरवाजे से ही तो आएँगे, खिड़की से थोड़ा ही।
अरे तू चिंता ना कर बहन, मैं उसको समझा दूँगा। उसके माँ बाप ने उसको सिखाया नहीं है ना, इसीलिए। वो सिखाया होता तो आज ये लक्षण ना होते इसके।
और बता बेटा, ससुराल में सब कुछ ठीक है? दामाद जी क्यों नहीं आए?
अरे मम्मी, क्या बताऊँ, मेरा तो वहाँ जीना हराम किया हुआ है। ना कहीं उठ सकती हूँ, ना कहीं बैठ सकती हूँ। मेरी ननद मुझको इतना परेशान करती है कि मुझे मजबूरी में यहाँ आना पड़ गया। अब मैं दो महीने से पहले यहाँ नहीं जाऊँगी, बता दिया मैंने। और आपको भी मैं बता दे रही हूँ कि आप मुझे भेजना मत, क्योंकि वहाँ मुझे बहुत परेशान किया जाता है।
तू अच्छे से उन लोगों का ख्याल रख रही है कि नहीं? फिर वो तेरे साथ ऐसी हरकत क्यों कर रहे हैं?
मम्मी, मैं वहाँ अपने पसंद का ना ओढ़ सकती हूँ, ना पहन सकती हूँ, ना खा सकती हूँ, ना कहीं जा सकती हूँ। अगर मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला कि आज तुम्हें घुमाने ले जाऊँगा, तब भी मुझे वो लोग ताने मार मार के मना ही करवा देते हैं। कल ही की बात देखो कि मैंने उनसे कहा कि चलो मुझे शॉपिंग पे ले चलो, मगर उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं अपनी मम्मी और बहन को भी ले चलूँगा। मैंने कहा मुझे अकेले शॉपिंग करवा लाओ, मगर उन्होंने मुझे मारा और कहा कि मेरा पूरा परिवार जब एक साथ शॉपिंग करने जाएगा तभी मैं जाऊंगा तुम्हें शॉपिंग कराने, वरना तुमको भी नहीं लेकर जाऊंगा। भैया, भाभी बता रही थी कि आप शॉपिंग पे जा रहे हो दोनों, मैं और मम्मी भी चलते हैं, आप हमको भी शॉपिंग करा लाना ना।
हाँ क्यों नहीं बहन, आखिर हमारा पूरा परिवार एक साथ जाएगा तभी तो अच्छा लगेगा ना। उसका क्या है, उसको तो मैं कभी भी शॉपिंग करा दूँगा। मेरे लिए तो तुम दोनों भी उतने ही इम्पोर्टेंट हो जितनी वो है। ठीक है, चलो मैं चलता हूँ, तुम दोनों तैयार हो जाओ, फिर मैं तुम तीनों को साथ में ले जाऊँगा।
एक मिनट, पहले मेरी बहू को वापस बुलाओ, मुझे कुछ बात करनी है।
मम्मी, उनको बुलाने की क्या ज़रूरत है, देखा ना वो खिड़की से कैसे इशारे कर रही थी।
बहू, ओ बहू, जरा इधर आना।
जी माँ जी, आपने मुझे बुलाया?
हाँ बुलाया, किसी काम से बुलाया।
बोलिए माँ जी, आपने भी तो मुझे नहीं डांटा, आप भी डांट लीजिए। मैं तो हूँ ही सुनने लायक। गलती मेरी ही थी कि मैं खिड़की पे खड़े होकर इनका इंतज़ार कर रही थी। आप भी माँ जी डांट लीजिए मुझे।
बहू, तेरी शादी को कितना टाइम हो गया?
माँ जी, पूरे पाँच साल हो गए मेरी शादी को।
अच्छा तो पाँच सालों में तो कितनी बार अपने घर गई है?
माँ जी, जब से शादी हुई है ना, तब से मैं अपने घर एक बार भी नहीं गई। यहाँ तक कि जब मेरे मम्मी पापा भी बीमार थे ना, मैं तब भी नहीं गई। क्या करूँ, इस घर की जिम्मेदारियाँ ही मेरे कंधों पर है ना, इसीलिए।
हाँ अब तू बता कि मेरी बहू खिड़की पे खड़े होकर किसको इशारे कर रही थी? बोल।
मम्मी, मैंने बताया तो कि भाभी किसी को इशारे कर रही थी। मैंने उनको पकड़ा तो बोल रही थी, माँ जी से मत बताना। ये तो मैं अब बता रही हूँ, वरना तो इन्होंने मना ही कर दिया था आपको बताने के लिए। भला अगर कोई सही हो तो वो ऐसी बात क्यों बोलेगा भला?
कान खोल के एक बात सुन ले, जब से ये इस घर में आई है ना, तब से आज तक ना तो ये अपने घर गई है, ना इसने अपने घर वालों से बात करने की कोशिश की है, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी। मगर आज तेरी बातें सुनकर मुझे बहुत दुख हो रहा है कि मैंने अपनी बहू के साथ इतना बड़ा जुल्म कर दिया। अरे नालायक, परिवार की ज़िम्मेदारी भी उठानी सीख, जैसे मेरी बहू संभालती है, समझी? और तू तू है कि वहाँ से लड़ाई झगड़ा कर कर यहाँ रहने आ गई, वो भी पूरे दो महीने के लिए। जब तेरा पति तुझे शॉपिंग कराने ले जाता है और उसकी फैमिली उसके साथ जाती है, तब तो तुझे बड़ी चिड़न होती है। और आज जब मेरी बहू शॉपिंग करने के लिए जा रही थी तो तू क्या बोल रही है कि हम दोनों भी चले? अरे जैसे तू चाहती है कि तेरे साथ व्यवहार हो, वैसा ही हमें दूसरों के साथ व्यवहार करना चाहिए, समझी? एक हाथ देना और एक हाथ लेना।
मम्मी, मुझे आपकी बकवास नहीं सुननी, ठीक है? मैं जा रही हूँ अपने ससुराल। कम से कम मेरा पति इतना तो नहीं सुनाता और ना ही मेरी सास इतनी सुनाती है। वो तो बेचारी गऊ है, गऊ।
अच्छा, वो सब अच्छे हैं तो तू यहाँ क्या कर रही है?
तुझे भी यहाँ नहीं आना चाहिए था। अरे अच्छा और बुरा समय तो चलता ही रहता है। इसका मतलब ये थोड़े ही कि हम अपना परिवार छोड़कर दूसरे के घर जाकर बैठ जाएं। अब ये परिवार तेरा नहीं है, तेरा परिवार तेरा ससुराल है, समझी? और माना कि मेरी बहू से खटपट होती रहती है, तो मैं उससे नाराज़ इसलिए रहती हूँ कि जब भी कोई ऐसी बात होती है जहाँ उसको बोलना चाहिए, वो वहाँ नहीं बोलती, चुपचाप होकर टसुए बहाया करती है, इसीलिए मुझे उस पर ज़्यादा गुस्सा आता है। अब तू यहाँ खड़े होकर मेरा मुंह क्या देख रही है? जा किचन में काम कर। और ऐसे झूठे लोगों की वजह से अपना दिन खराब नहीं किया करते। जल्दी जल्दी किचन का काम खत्म कर और जा शॉपिंग पे, समझी? और ऐसे लोगों को ना मुंह तोड़ जवाब देना सीख, वरना मैं तुझसे ज़िंदगी में कभी बात नहीं करूँगी, समझी? हमेशा मैं तेरे पीछे नहीं रहूँगी तुझे बचाने के लिए, समझी?
माँ जी, मैंने पिछले जन्म में ज़रूर अच्छे कर्म करे होंगे जो उन कर्मों का फल मुझे इस जन्म में मिला है। आप बहुत अच्छी हैं माँ जी, जो मेरे बिना कुछ कहे सब कुछ समझ जाती हैं।
हो गई तारीफ, अब जा किचन में जा और जल्दी से काम खत्म कर, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा मूड चेंज हो जाए और तू शॉपिंग पे ना जा पाए, समझी?
ठीक है माँ जी, मैं जा रही हूँ। मम्मी, मैं भी जा रही हूँ और आज के बाद यहाँ कभी नहीं आऊँगी। जिस घर में मेरी बेइज्जती हो वहाँ मैं जाना पसंद नहीं करती।
अरे जा जा, आई बड़ी नहाने वाली। हम्म, मैं तो चाहती हूँ कि तू आए ही ना, अपने ससुराल में रह, उनकी सेवा कर। अरे सेवा करेगी तभी तो मेवा मिलेगा, बिना सेवा के कुछ मिलेगा क्या?
मम्मी, मैं जा रहा हूँ तैयार होने, ठीक है? आपकी बहू को शॉपिंग करानी है ना।
अब तू हगेगा भी मुझसे पूछ के, है ना? इतनी देर से बोल रही हूँ कि जा यहाँ से, यहाँ खड़े होके मेरी बातें सुनना है, चल जा भाग यहाँ से।
ठीक है मम्मी, जैसा आप कहें।
देखिए, मेरा मकसद किसी को चोट पहुँचाने का नहीं है, ना ही किसी की भावनाओं को ठेस पहुँचाने का है। जैसे हम अपनी बेटी को प्यार करते हैं ना, वैसे हमें बहू को भी प्यार करना चाहिए। दोनों में अंतर नहीं करना चाहिए, वरना गलत प्रभाव पड़ता है। देखा, यहाँ मेरी बेटी अपनी बहू के बारे में कैसी कैसी बातें कर रही थी। अगर मैं उसकी बातों को सच मानकर उस पर विश्वास कर लेती और अपनी बहू को उल्टे सीधा बोल देती तो मेरी बहू को कितना बुरा लगता। अगर मेरी बहू बुरी होती तो एक बार को मैं उसे डांट भी देती, मगर मेरी बहू गऊ है गऊ, बिल्कुल गाय की तरह सीधी, किसी को कुछ नहीं बोलती। और अगर मैं उसकी साइड ना लेती ना आज, तो वो दिन भर रोती रह जाती और हमेशा यही सोचती कि मैं उसके साथ भेदभाव कर रही हूँ। इसीलिए अपनी आंखें खोलनी ज़रूरी है, सही गलत में अंतर जानना बहुत ज़रूरी है।
आप भी अपने घर में खुश रहिए और देखिए क्या चीज़ गलत हो रही है। अगर कोई चीज़ गलत हो रही है तो उसको सुधारिए, सुधारना आपका काम है, सुधरना न सुधरना बच्चों का काम है, समझी?